अस्सलाम वालेकुम my dear students. आज हम mitochondria पे डिस्कशन करेंगे कि mitochondria की meaning क्या होगी, definition, discovery, size, chemical composition, structure, number और functions, और उसके डायग्राम पे हम डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले चलते हैं इसकी meaning की तरफ। माइटो का मतलब है थ्रेड यानी धागा, और कॉन्ड्रियन का मतलब है ग्रेन्यूल्स यानी थ्रेड लाइक ग्रेन्यूल्स। इसका लफ्ज़ी मतलब ये होगा। अगरचे ये बाज़ औक़ात थ्रेड लाइक structure होता है, बाज़ औक़ात ग्रेन्यूल्स लाइक होता है, बाज़ औक़ात ये अमूमन ओवल शेप structure होता है। तो इसको जो साइंटिस्ट ने सबसे पहले इसको डिस्कस किया था, उसको ये थ्रेड लाइक structure उसको दिखाई दिया था मसल सेल्स में, तो इसलिए इसको ये थ्रेड लाइक ग्रेन्यूल्स या थ्रेड लाइक structure कहते हैं। Definition: double membrane bounded colourless body widely distributed in cytoplasm of eukaryotic cell. Mitochondria जो होता है वो हम कहते हैं कि ये डबल मेम्ब्रेन होगा, यूकैरियोटिक सेल में mitochondria मौजूद होगा और यूकैरियोटिक सेल के Cytoplasm में ये मौजूद होगा, इसलिए हम इसको साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेली भी कहते हैं। अब इसकी discovery first seen by Kölliker as granules in muscle cells in 1850। सबसे पहले इसको केलिकर नामी साइंटिस्ट ने मसल सेल्स में इसको देखा था, इसलिए ये डिस्कवरी का सेहरा उसके सर जाता है कि ये सबसे पहले 1850 में डिस्कवर हुआ था। इसका size जो है, इसका यानी डायमीटर और लेंथ तो ये मुख्तलिफ होगा। 0.5 माइक्रोमीटर से 1 माइक्रोमीटर तक इसकी डायमीटर होती है और इसकी जो लेंथ है वो 0.1 से लेके 10 माइक्रोमीटर तक इसकी लेंथ होती है। अमूमन जो mitochondria की लेंथ होती है वो तकरीबन 7 नैनोमीटर, ज़्यादा से अक्सर जो mitochondria देखा गया है उसका जो size होगा, जो लेंथ होगा वो सेवन माइक्रोमीटर तक उसकी लेंथ जो है वो होगी। लेकिन इसका रेंज जो है वो हम कहते हैं कि पॉइंट वन से लेके टेन माइक्रोमीटर तक इसकी लेंथ होगी। केमिकल कंपोजिशन की तरफ आते हैं तो ये केमिकली कंपोज होगा प्रोटीन्स पे, लिपिड्स पे, आरएनए पे और डीएनए पे। अब यहाँ पर ये प्रोटीन, लिपिड्स, आरएनए और डीएनए पे मुश्तमिल होता है। इसमें जो डीएनए पाया जाता है तो इसकी वजह से ये रिप्लिकेटिंग ऑर्गेनेली भी हैं, यानी इसकी वजह से ये रिप्लिकेशन करता है, ख़ुद की रिप्लिकेशन करता है, क्योंकि डीएनए रिप्लिकेशन करवाता है। इसका जो आरएनए होगा जिसको हम कहते हैं यानी जो राइबो यानी राइबोसोम्स जो होंगे, आरएनए के जो राइबोसोम्स होंगे वो सेवेंटी एस तक इसके राइबोसोम्स जो है वो उसकी size होगी। इसका structure, इट इज़ माइक्रोस्कोपिक, ये अमूमन माइक्रोस्कोपिक होगा। Appear to be vesicle rod और फिलामेंटस, ये बाज़ औक़ात ये हम कहते हैं तेलीनुमा शक्ल में, राड शक्ल, या हम कहते हैं कि इलांगेटेड फिलामेंटस बॉडी ये होगा। ये डबल मेम्ब्रेन पे मौजूद होगा, surrounded by double membrane. Outer membrane जो है यानी आउटर स्मूथ, यानी जो बाहर वाला मेम्ब्रेन होगा वो स्मूथ होगा, और इनर मेम्ब्रेन जो है वो फोल्डेड होगा। इसी तरह ये फोल्डेड मेम्ब्रेन जो है ये डायग्राम में दिखाया गया है, तो ये फोल्डेड होगा। जो इनर मेम्ब्रेन है फोल्डेड होगा, तो इस फोल्ड को हम क्रिस्टा कहते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हिस्से को हम इसको क्रिस्टी कहते हैं। आइए चलते हैं। Surrounded by double membrane that is outer smooth while the inner folded called cristae. एक को हम क्रिस्टा कहते हैं, यानी ये, ये क्रिस्टी है। Inner surface of the cristae is mitochondrial matrix. ये क्रिस्टी का जो इनर सरफेस होगा ये, ये अमूमन हम कहते हैं कि ये माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स होगा। अब इसमें मैट्रिक्स जो है यानी माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में छोटे नॉब्स होंगे, यहाँ पर हमने शो किए हैं ये छोटे नॉब्स होंगे। इस नॉब लाइक structure को हम एलिमेंट्री पार्टिकल्स कहते हैं, they are called elementary particles. और एलिमेंट्री पार्टिकल इसमें दो अकसाम के होंगे, एफ नॉट और एफ वन, यानी एफ ज़ीरो और एफ वन, इस तरह हम इसको कह सकते हैं। इसके नंबर जो हैं वो सेल के एक्टिविटी पे डिपेंड करता है कि सेल की एक्टिविटी यानी स्लो है या फास्ट है, या ये सेल जो है ये फास्ट ग्रोइंग है या आ, हम कहते हैं कि फास्टली डिवाइडिंग सेल है, तो उस लिहाज से हम इसके नंबर पे हम कहते हैं कि ये इसके नंबर डिफरेंट हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर मसल सेल्स जो हैं, जो शख्स ये हम कहते हैं कि वो एक्सरसाइज करवाता है, एक्सरसाइज करता है, तो उसके मसल सेल्स में नंबर ऑफ यानी mitochondria जो है वो नॉर्मल बॉडी से ज़्यादा होंगे। Number, size and shape varied depend on physiological activities. इसी बुनियाद पे ये शेप जो है, ये नंबर और size ये सेल टू सेल ये मुख्तलिफ होते हैं।
इसके functions की तरफ आते हैं तो function इसके ये होंगे कि साइट फॉर सेलुलर रिस्पायरेशन, जो सेलुलर रिस्पायरेशन होगा यानी सेल में जो फूड की oxidation होती है mitochondria में, तो उसको हम एक साइकिल का नाम देते हैं, उसको हम कह-, कहते हैं क्रेब्स साइकिल। और एंड फैटी एसिड मेटाबॉलिज्म, इसमें फैटी एसिड मेटाबॉलिज्म भी होता है और कार्बोहाइड्रेट की हम कहते हैं कि oxidation भी होगी। इसका दूसरा function ये होगा कि कन्वर्ट ADP टू ATP, ये adenosine diphosphate को adenosine triphosphate में तब्दील करता है। इसी वजह से इस energy की बदौलत, क्योंकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा energy पैदा होती है, इसमें क्रेब्स साइकिल भी होता है और इसका जो इनर मेम्ब्रेन होगा इसमें इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन भी होगा। ETC हमने यहाँ पर ड्रा किया है, इसको इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन कहते हैं। तो ये दोनों प्रोसेस इसके मेम्ब्रेन में होते हैं, यानी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन इसके मेम्ब्रेन में होगा और, अ, क्रेब्स साइकिल इसके मैट्रिक्स में होगा। इसी वजह से हम इसको power house of the cell भी कहते हैं। उम्मीद है ये लेक्चर आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।